Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों, आज हिमाचल प्रदेश में टीजीटी टेट के एग्ज़ाम को कंडक्ट किया गया था। इसी के तहत आज की इस वीडियो को आपके समक्ष लाए हैं। यहाँ पर देखिए, आपको अवगत करवा देते हैं कि जो जितने भी प्रश्नों के उत्तर बताए जा रहे हैं ये हमारे निजी प्रयास है। यहाँ पर प्रश्नों के जो उत्तर बताए जा रहे हैं इनमें हो सकता है कि किसी प्रश्न का उत्तर आपको गलत दिया गया हो, तो आप बेझिझक और सही ढंग से कमेंट करिएगा ताकि दूसरे बच्चे जो वीडियो देख रहे हैं उन्हें भी सही उत्तर का पता चलता रहे। ठीक है, बाकी तो सही उत्तर देने की ही आपकी कोशिश की गई है, फिर भी कोई गलतियां रहे तो आप हमें बता सकते हो। ठीक है, चलिए पहला प्रश्न देख लेते हैं। पहले हम देखेंगे यहाँ पर general awareness and environmental studies. ठीक है, देखिएगा ये सिर्फ यहाँ पर टेट तक ही सीमित नहीं होते हैं ये प्रश्न, चाहे आप कोई भी परीक्षा दीजिए, चाहे आप पीजीटी हिंदी की परीक्षा दीजिए या फिर एलटी कमीशन की परीक्षा दीजिए, कोई भी स्टेट स्तर की परीक्षा हो वहाँ पर आपको ये प्रश्न अवश्य पूछे जाएंगे, इसलिए काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यानपूर्वक देखिएगा, काफ़ी लाभ आपको इसको देखकर मिलेगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो यहाँ पर पहला प्रश्न पूछा गया है 121, वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के मुख्य सचिव कौन हैं? तो सीधे प्रश्न पढ़ूंगा और सीधे उत्तर दूंगा। तो जो वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के मुख्य सचिव हैं तो ये होंगे प्रबोध सक्सेना। सी यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा। अगला प्रश्न है 122, कौन सी नदी हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले को लगभग दो बराबर भागों में बांटती है? तो ये है गिरी नदी। जो गिरी नदी है ये हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले को लगभग दो भागों में, वो भी बराबर भागों में बांटती है। अगला प्रश्न है 123, हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा प्रदेश को देश का पहला हरित ऊर्जा वाला राज्य बनाने का लक्ष्य किस वर्ष तक निर्धारित किया गया है? तो ये किया गया है वर्ष 2025 तक। बाकी देखिएगा, आप बताइएगा वीडियो के अंत में जितने भी प्रश्न हमने डिस्कस किए हैं उनमें से आपके कितने सही हुए हैं और आपको जो प्रश्न का स्तर कित कैसा लग रहा है, प्रश्न का स्तर हाई था या नॉर्मल था, ठीक है, या मॉडरेट था, अवश्य बताइएगा। तो देखिए अगला प्रश्न है 124, मनु रंगशाला हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? मनु रंगशाला ये हिमाचल प्रदेश के मनाली में स्थित है। अगला प्रश्न 125, वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल कौन हैं? तो जो वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल होंगे तो ये हैं श्री शिव प्रताप शुक्ला। कौन? श्री शिव प्रताप शुक्ला।
अगला प्रश्न 126, किस देश ने ICC world cup world test championship final 2023 जीता? क्या है? किस देश ने ICC world test championship final 2023 जीता है? तो ये किसके द्वारा जीता गया था? ऑस्ट्रेलिया के द्वारा। अगला प्रश्न 127, 2024 में ओलंपिक खेलों की मेजबानी कौन सा देश करेगा? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये अक्सर परीक्षा में देखने को मिलेगा अब, क्योंकि 2024 आने वाला है तो ये फ्रांस में आयोजित किया जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है 128, पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन अगस्त 2023 में कहाँ पर आयोजित होगा? तो ये दक्षिण अफ्रीका के डरबन में होगा। ए सही विकल्प हो जाएगा। अगला प्रश्न 129, वीर गार्जियन 2023 संयुक्त सैन्य अभ्यास किन दो देशों के साथ किया गया था या किन दो देशों के मध्य हुआ था? तो जो वीर गार्जियन 2023 सैन्य, संयुक्त सैन्य अभ्यास है ये भारत और जापान के मध्य हुआ था। फिर देखिए अगला प्रश्न है 130, संयुक्त राज्य संघ की स्थापना कब हुई थी? तो 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी, यूनाइटेड नेशंस। 131, वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में आयोजित प्रथम एशियाई खेलों का आयोजन कहाँ पर हुआ था? तो ये हुआ था नई दिल्ली में। डी सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न 132, सुब्रतो कप किस खेल से संबंधित है? तो जो सुब्रतो कप है ये आपके फुटबॉल खेल से संबंधित होगा। अगला प्रश्न, भारत में आयोजित होने वाले जी ट्वेंटी समिट की थीम क्या है? तो ये होगा वसुधैव कुटुम्बकम, ठीक है, बी सही विकल्प। अगला है, शिमला का गेटी थिएटर आम लोगों के लिए कब खोला गया था? सबसे पहले तो ध्यान रखना है, पूछा जा सकता है सीधे से कि जो गेटी थिएटर है ये हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये शिमला में है। और ये आम लोगों के लिए कब खोला गया था? 30 मई अठारह सौ सतासी ईस्वी को। अगला प्रश्न, बिलासपुर नलबाड़ी मेले का विचार निम्न में से किसके द्वारा प्रकट किया गया था? तो ये किया गया था डब्ल्यू गोल्डस्टीन के द्वारा।
अगला प्रश्न है एक सौ उनतालीस, हिमाचल प्रदेश राज्य महिला आयोग किस वर्ष संगठित हुआ था? तो ये उन्नीस सौ तिरानवे में संगठित हुआ था। अगला प्रश्न देखिएगा 140, हिमाचल प्रदेश में शराब की बिक्री पर कितना गाय उपकर लगाया गया है, अर्थात काउ सेस। पहले ये ये था शायद एक या दो रुपये पर बोतल, परंतु अब ये दस रुपये पर बोतल के लिए कर दिया गया है। हर एक बोतल से दस रुपये का सेस काटा जाएगा। अगला प्रश्न है 141, सर्वोच्च न्यायालय द्वारा कितने प्रकार के रिट जारी किए जा सकते हैं? तो जो सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा पाँच प्रकार के रिट जारी किए जा सकते हैं। अगला है, इंदिरा गांधी पर्यावरण पुरस्कार कब शुरू किया गया था? इंदिरा गांधी पर्यावरण पुरस्कार वर्ष उन्नीस सौ सतासी में शुरू किया गया था। फिर है एक सौ चौंतीस, स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? तो इन्हें मूल शंकर के नाम से जाना जाता है। डी सही विकल्प होगा यहाँ। किस राज्य के विधानसभा चुनाव में पहली बार घर से वोट पहल शुरू की गई है? तो ये कर्नाटक होगा, बी सही विकल्प। यहाँ पर प्रश्नों की जो पीडीएफ है फिर से रिपीट हो गई है, कोई बात नहीं। हाँ, यहाँ देखिए जो सीरीज है हमारे पास ये है सीरीज सी। अगला प्रश्न है 142, निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा नहीं की जाती? तो ये होगा यहाँ पर उच्च न्यायालय के न्यायाधीश। बाकी महाधिवक्ता, मुख्यमंत्री, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्य, इन तीनों की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है। निम्नलिखित में से कौन भारतीय रिजर्व बैंक अर्थात आरबीआई के वर्तमान गवर्नर हैं? तो ये है शक्तिकांत दास। अगला प्रश्न है 144, कौन सा देश नाटो सुरक्षा गठबंधन का इकतीसवां सदस्य बना है? तो जो फिनलैंड है ये नाटो सुरक्षा गठबंधन का इकतीसवां सदस्य बना है, बी सही विकल्प। पूर्वीय तटीय मैदान के दक्षिण भाग को क्या कहा जाता है? पूर्वीय तटीय मैदान के दक्षिण भाग को कहा जाता है कोरोमंडल तटीय मैदान, सी सही होगा यहाँ। अगला प्रश्न 146, भारत का रूढ़ किसे कहा जाता है या फिर रूहर? थोड़ा प्रोनाउंस में ऊपर नीचे हो सकता है, स्पष्ट दिखाई नहीं दे रहा ये। तो ये कहा जाता है छोटा नागपुर पठार को।
अगला प्रश्न देखिए, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय अवस्थित है, तो ये आपके जिनेवा में होगा, बी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ। तो फिर जो अगला प्रश्न है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये होगा जिनेवा में, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, विश्व वेटलैंड दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व वेटलैंड दिवस मनाया जाता है दो फरवरी को। फिर अगला प्रश्न है एक सौ उनचास, वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव कौन हैं? तो ये हो जाएंगे एंटोनियो गुटेरस, बी सही ऑप्शन हो जाएगा यहाँ। फिर देखिए एक सौ पचास, संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी क्या है? तो जो यूएई है इसकी जो राजधानी होगी अबू धाबी, तो जो सही विकल्प यहाँ सी हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए दोस्तों कुछ इस प्रकार से हमारा पार्ट वन है। इसके पश्चात जैसे ही पार्ट वन को आपके समक्ष लाएंगे उसको भी देखिएगा, आपको यहाँ से अवश्य लाभ देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। धन्यवाद।